नमस्कार, मैं Dr. Rajneesh कुमार आप सभी का एक बार फिर से हार्दिक स्वागत करता हूं। प्रिय विद्यार्थियों, आज के वीडियो लेक्चर में हम चर्चा करेंगे UGC NET Re-Exam के दृष्टिकोण से एक प्रैक्टिस सेट के ऊपर। ये प्रैक्टिस सेट री एग्जाम के दृष्टिकोण से तो महत्वपूर्ण है ही, साथ में आगामी परीक्षाओं के लिए भी महत्वपूर्ण है। वैसे आप सभी UGC NET और हरियाणा पब्लिक सर्विस कमीशन की तैयारी करना शुरू कर चुके होंगे, जिसके लिए इस चैनल पर marathon class, short notes, practice set और यूनिट पाँच से लेकर यूनिट दस तक मूल टेक्स्ट पर आधारित नोट्स और अलग-अलग दृष्टिकोण से विचार किया गया है। आप सभी समय निकालकर जरूर उन वीडियोज को देखिए और अपनी तैयारी को मजबूत बनाइए। तो चलते हैं, बात करते हैं आज के प्रैक्टिस सेट के पहले प्रश्न के ऊपर। और आप सभी इस प्रैक्टिस सेट के बहाने अपना खुद का मूल्यांकन करेंगे कि आप अगर री एग्जाम में जा रहे हैं तो कितनी तैयारी आपकी कॉन्फिडेंसफुली है। तो चलते हैं, बात करते हैं पहले प्रश्न के ऊपर। पूछा गया है, पाली भाषा तथा अशोक के धर्म लिपियों का कालक्रम है। ऑप्शन दिया गया है 1500 ईसा पूर्व से 500 ईसा पूर्व, 500 ईसा पूर्व से एक ईस्वी, 2000 ईसा पूर्व से 1500 ईसा पूर्व, 500 ईसा पूर्व से अब तक। तो यहाँ पर आप देखिए, सवाल पूछा गया कि पाली भाषा तथा अशोक की धर्म लिपियों का कालक्रम क्या है। तो आपका दिमाग दौड़ना शुरू कर दिया होगा कि हमने तो बहुत सारा प्रैक्टिस सेट किया, लेकिन ये नया प्रश्न कहाँ से हमें दिखाई पड़ रहा है। सही जवाब है इसका ऑप्शन बी, 500 ईसा पूर्व से एक ईस्वी। अगर यहाँ पर पाली भाषा का केवल पूछता तो आप निधड़क इसका सही जवाब देते, लेकिन यहाँ पर अशोक को जोड़ दिया है, जिससे कि थोड़ा सा ये प्रश्न अलग मोड़ ले रहा है, लेकिन उसका उत्तर क्या है, सेम टू सेम वही है। यानी आपको ध्यान में रखना है कि पाली भाषा और अशोक की धर्मलिपियों का जो कालक्रम है, समय है, वो 500 ईसा पूर्व से लेकर एक ईस्वी के बीच में माना जाता है। अगला प्रश्न है कि जॉर्ज ग्रियर्सन ने आधुनिक भारतीय आर्य भाषाओं को कितने भाषा समुदायों में बांटा है। ऑप्शन दिया गया है 6, 7, 4, 8। तो जॉर्ज ग्रियर्सन जो कि हिंदी साहित्य का इतिहास में भी अपना महत्वपूर्ण रोल निभाए हैं, साथ में भाषा विज्ञान के दृष्टिकोण से भी इनका बहुत ही महत्वपूर्ण स्थान है। तो इन्होंने आधुनिक भारतीय आर्य भाषाओं को कितने भाषा समुदायों में बांटा हुआ है? सही जवाब है ऑप्शन ए, छह समुदाय में बांटा हुआ है। आपके मन में जरूर सवाल आ रहा होगा कि वो छह समुदाय कौन से हैं, तो यहाँ पर मैं नोट कर रहा हूं, आप जरूर अपने नोटबुक पर इसको लिखिए।
पहला जो समुदाय है उत्तरी पश्चिमी समुदाय, फिर इसके बाद दक्षिणी समुदाय, फिर दिया गया है पूर्वी समुदाय, ठीक है, फिर बीच का समुदाय, फिर इसके बाद भीतरी समुदाय, ठीक है, और आखिर में दिया गया है पहाड़ी समुदाय। तो इस तरीके से जॉर्ज ग्रियर्सन, इसके पहले हार्नले करके एक भाषाविद थे जिन्होंने कि आधुनिक भारतीय आर्य भाषाओं का सबसे पहले आप वर्गीकरण किया था। यह भी सवाल पूछा जाता है। उन्हीं का अनुसरण करते हुए जॉर्ज ग्रियर्सन ने कुछ बातों पर सहमति जताते हुए आधुनिक भारतीय आर्य भाषाओं को छह समुदायों में बांटा। वो छह समुदाय कौन-कौन से हैं यहाँ पर हमने बता दिया, तो आप अपने कॉपी पर जरूर नोट कर लिए होंगे और आगे के लिए आप इस प्रश्न का उत्तर अपने दिमाग में रखेंगे। अगला प्रश्न है, नागर अपभ्रंश के व्याकरण के लेखक हैं। ऑप्शन दिया गया पुष्यदंत, शालिभद्र सूरी, स्वयंभू, हेमचंद्र। तो नागर अपभ्रंश के व्याकरण किसने लिखा हुआ है? सही जवाब है इसका ऑप्शन डी, हेमचंद्र द्वारा लिखा गया है नागर अपभ्रंश का व्याकरण। और हेमचंद्र जैसा कि आप जानते हैं कि जैन साहित्य से इनका जुड़ाव है और इनको जैनाचार्य के रूप में भी जाना जाता है। उस जमाने में इन्होंने साहित्य और व्याकरण दोनों पर काम किया हुआ था। आगे बात करते हैं अगला जो प्रश्न है, पूछा गया कि इनमें से कौन सी ध्वनि अंतस्थ व्यंजन है। ऑप्शन दिया गया है घ, श, श, र। तो यहाँ पर हमें बताना है कि अंतस्थ व्यंजन कौन सा है। आपका दिमाग भी दौड़ना शुरू कर दिया होगा कि हमने तो भाषा विज्ञान पूरा कवर कर लिया है। ये सवाल का उत्तर क्या हो सकता है? सही जवाब है ऑप्शन डी, र जो है वो अंतस्थ व्यंजन के अंतर्गत है। आप देखेंगे ये दोनों जो श दिए गए हैं ये सब ऊष्म व्यंजन के अंतर्गत आते हैं। वैसे भी र एक और व्यंजन के अंतर्गत आता है। आप लोगों को मैं होमवर्क दे रहा हूं या फिर आपके दिमाग को थोड़ा सा चौड़ा करने की कोशिश कर रहा हूं रबर की तरह, कि आप जरूर ध्यान में रखिए कि एक लुंठित और पार्श्विक ध्वनि भी है, तो उसमें र का भी नाम आता है। यहाँ पर भले अंतस्थ व्यंजन के रूप में है, लेकिन जो मैंने संकेत किया है, हमारे जो गंभीर विद्यार्थी हैं जो इस तरीके के प्रश्नों के लिए इस वीडियो को देखते हैं वो जरूर कमेंट्स करके बताएंगे। आगे बात करते हैं अगला जो प्रश्न है, यहाँ पर पूछा गया कि खुशबू में उपसर्ग है, खु, खुश, उत, बु। तो इसमें हमें उपसर्ग बताना है और आप जानते हैं कि उपसर्ग किसी भी शब्द के पहले लगकर उसके अर्थ में बदलाव कर देता है। यहाँ पर आप देख रहे हैं कि बु शब्द मूल है और उसके पहले उपसर्ग लगा हुआ है खुश, ठीक है, तो इसका सही जवाब हो गया ऑप्शन बी, खुश। इसमें क्या है? उपसर्ग है। बहुत हमने देखा कि हमारे बीए और एमए के कई विद्यार्थी इस नाम के हैं, पता नहीं वो जानते हैं कि नहीं कि इसमें कौन सा उपसर्ग है कौन सा नहीं है। ये ऑफलाइन की मैं बात कर रहा हूँ जहां पर मैं कार्यरत हूँ। बाकी बहुत सारे बच्चे हमारे खुशबू नाम से जुड़े हुए हैं और मैं चाहता हूं कि इस चैनल की खुशबू वो अलग-अलग जगहों पर फैलाते रहें। चलते हैं, बात करते हैं अगले क्वेश्चन के ऊपर। अगला प्रश्न यहाँ पर पूछा गया कि वाग युद्ध में समास है, कर्म तत्पुरुष, संप्रदान तत्पुरुष, करण तत्पुरुष, संबंध तत्पुरुष। तो आपने देखा कि पिछली बार यूजीसी नेट का जो एग्जाम हुआ था, जो कैंसिल हुआ था, उसमें समास से रिलेटेड सवाल पूछे गए थे, इसको आप प्रैक्टिस के तौर पर देख सकते हैं। ठीक है, वाक युद्ध में कौन सा समास हो सकता है? आपका दिमाग दौड़ना शुरू कर दिया होगा। जी बिल्कुल सही जवाब है करण समास, करण तत्पुरुष समास इसमें पाया जाता है। ठीक है, वाक युद्ध मतलब वाणी से युद्ध। ठीक है, वाणी से युद्ध, इसमें यहाँ पर करण शब्द का यानी कि से शब्द आया हुआ है तो करण तत्पुरुष यहाँ पर हो गया। अगला प्रश्न यहाँ पर कि इनमें से कौन सा शब्द व्यक्तिवाचक संज्ञा होते हुए जातिवाचक संज्ञा के रूप में प्रयुक्त होता है? अक्सर हमने देखा है कि व्यक्तिवाचक संज्ञा और जातिवाचक संज्ञाओं को लेकर अभ्यर्थियों में कंफ्यूजन सा होता है। जहां व्यक्तिवाचक संज्ञा किसी विशेष व्यक्ति के बारे में चर्चा करता है, वहीं जातिवाचक संज्ञा किसी विशेष समूह के बारे में बात करता है। तो यहाँ पर यह सवाल बड़ा ही टेक्निकल ढंग का पूछा गया है कि कौन सा ऐसा शब्द है जो व्यक्तिवाचक भी है और जातिवाचक भी है। ऑप्शन दिया गया जगन्नाथपुरी, राजा हरिश्चंद्र, पंडित जी या फिर मोटापा। तो कौन सा ऐसा शब्द है जो कि दोनों संज्ञाओं का उदाहरण हो सकता है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन बी, राजा हरिश्चंद्र। हरिश्चंद्र देखिए व्यक्तिवाचक संज्ञा भी हो सकता है और राजा हरिश्चंद्र खास चीज के लिए जाने जाते हैं। खास तौर से आप जानेंगे कि सत्यवादी के तौर पर जाने जाते हैं या फिर सारा कुछ दान देने के लिए जाने जाते हैं। ठीक है, दानी के रूप में और सत्यवादी हरिश्चंद्र। अक्सर आप लोगों ने अपने मित्र मंडली में या फिर आसपास में सुना होगा कि बहुत राजा हरिश्चंद्र बन रहे हैं। तो राजा हरिश्चंद्र एक तरफ से समूह के तरफ भी संकेत कर रहे हैं और किसी का नाम भी हो सकता है। तो इस तरीके से इसका सही जवाब क्या हो गया? ऑप्शन बी हो गया। आप देख रहे हैं कि देखने में प्रश्न बहुत छोटा सा दिख रहा था लेकिन था बहुत खतरनाक। आगे बात करते हैं अगला जो प्रश्न है यहाँ पर पूछा गया कि मोहन का कुछ खो गया है तभी टार्च से ढूंढ रहा है, वाक्य में सर्वनाम का प्रकार है। ऑप्शन दिया गया है अनिश्चयवाचक सर्वनाम, प्रश्नवाचक सर्वनाम, निजवाचक सर्वनाम, संबंधवाचक सर्वनाम। तो इस वाक्य के आधार पर हमें बताना है कि कौन सा सर्वनाम है। मोहन का कुछ खो गया है, यहाँ पर कुछ शब्द जो है वही मेन इस प्रश्न का उद्देश्य है कि आप बता पाए कि क्या है। सही जवाब है ऑप्शन ए, अनिश्चयवाचक सर्वनाम। ये निश्चित नहीं हो पा रहा है कि क्या उसका खोया हुआ है, तो यहाँ पर हो गया अनिश्चयवाचक सर्वनाम। और आप यूजीसी नेट का सिलेबस देखेंगे तो आपको सर्वनाम भी पढ़ना है, संज्ञा भी पढ़ना है, समास भी पढ़ना है। आगे बात करते हैं अगला जो प्रश्न है यहाँ पर पूछा गया कि भाषा रूप के विभिन्न स्तरों पर एक रूपता लाने के कार्य को कहा जाता है। एकीकरण, मानकीकरण, शुद्धिकरण, सरलीकरण। भाषा रूप के विभिन्न स्तरों को यानी अलग-अलग जो स्टैंडर्ड स्टैंडर्ड है उनको एक रूप लाने के लिए उसको क्या कहा जाता है? मानकीकरण कहा जाता है। और इस शब्द का प्रयोग आपने देखा होगा देवनागरी शब्द के साथ प्राय दिखाई पड़ता है। देवनागरी लिपि का मानकीकरण और दोष गुण या फिर वैज्ञानिकता। तो यहाँ जुड़ा हुआ शब्द है मानकीकरण का मतलब क्या हो गया कि भले भाषा का रूप अलग-अलग स्तरों पर हो, लेकिन उसमें एक रूपता लाना। जैसे हम हिंदी भी बोलते हैं तो सबकी हिंदी अलग-अलग है। राजस्थान का कोई है उसकी हिंदी अलग है, हरियाणा का कोई है उसकी हिंदी अलग है, उत्तर प्रदेश का है तो अलग है, बिहार का है तो अलग है, मध्य प्रदेश का तो अलग है। और हमारे कई विद्यार्थी जो तमिलनाडु के हैं, अब मुझे याद आता है कि जब मैं जेएनयू का विद्यार्थी था तो एमए में तमिल भाषा पढ़ने वाले भी हमारे साथी हुआ करते थे, तो उनकी हिंदी अलग थी काफ़ी। उस उनको सुनकर हम लोगों को कभी-कभी हँसी भी आती थी, लेकिन वो लोग, क्योंकि आप जानते हैं कि हिंदी का सबसे ज़्यादा अगर कहीं विरोध हुआ है तो तमिलनाडु में हुआ है। और जेएनयू एक ऐसा संस्थान है जहाँ पर विरोधी भाषाओं का एक जगह कलेक्शन किया गया है, हिंदी, उर्दू, तमिल, अब तो वहाँ पर कन्नड़ को भी जोड़ दिया गया है। ये तीन लैंग्वेज का एक सेंटर है, तीन चार लैंग्वेज का एक सेंटर बनाया गया है। जो जेएनयू के विद्यार्थी जुड़े होंगे वो जरूर इस बात को ध्यान में रख लिए होंगे। आगे बात करते हैं, अगला जो प्रश्न यहाँ पर पूछा गया कि भारतीय संविधान के अनुच्छेद 347 में उल्लिखित है राजभाषा संबंधी आयोग और समिति, संसद में प्रयोग की जाने वाली भाषा, केंद्र के कर्मचारियों के लिए हिंदी का प्रशिक्षण, किसी राज्य की जनसंख्या के पर्याप्त भाग द्वारा बोली जाने वाली भाषा के संबंध में विशेष उपबंध। तो 348 अनुच्छेद के अंतर्गत क्या कहा गया है? जैसा कि आप जानते हैं कि 343 से लेकर तीन सौ इक्यावन के बीच में राजभाषा की बात की गई है, लेकिन हर अनुच्छेद अपने आप में खास है। यहाँ पर अनुच्छेद तीन सौ सैंतालीस के बारे में पूछ दिया गया, तो इसका सही जवाब यहाँ पर ऑप्शन डी है, किसी राज्य की जनसंख्या के पर्याप्त भाग द्वारा बोली जाने वाली भाषा के संबंध में विशेष उपबंध किया गया किसमें? अनुच्छेद तीन सौ सैंतालीस के अंतर्गत। आगे बात करते हैं अगला जो प्रश्न है, जो कि जाना माना प्रश्न, आध्यात्मिक रंग के चश्मे आजकल बहुत सस्ते हो गए हैं, उन्हें चढ़ाकर जैसे कुछ लोगों ने गीत गोविंद के पदों को आध्यात्मिक संकेत बताया, वैसे ही विद्यापति के इन पदों को भी। उक्त कथन हिंदी के किस आलोचक का है? और जैसे ही मैं इस प्रश्न को समय लेकर पढ़ रहा था, आप लोगों को लगा कि सर आप ऑप्शन बिल्कुल मत पढ़िएगा, हम लोगों ने अपने दिमाग में रख लिया है रामचंद्र शुक्ल का ये कथन है। अब ये कथन आपके लिए कहाँ पर महत्वपूर्ण होगा? मान लीजिए आप एचपीएससी के एग्जाम में जा रहे हैं, वहां पर सवाल पूछ लिया गया कि विद्यापति श्रृंगारी हैं कि भक्त हैं, आप इसको सिद्ध कीजिए। तो इसी कोटेशन से आप उस प्रश्न का उत्तर लिखना शुरू करेंगे। तो ये कोटेशन जो यहाँ पर दिए गए हैं कोई फालतू नहीं है, आप जरूर इनको इंपॉर्टेंट करके अपने दिमाग में रखिए, क्योंकि अब इस समय वन लाइनर हमें रटने की आदत पड़ गई थी, इसलिए लिखना हम भूल गए हैं। रटना तो जान गए हैं लेकिन लिखना भूल गए हैं, जो कि हो सकता है कि इस एग्जाम में चुनौती के रूप में आ जाए। तो आध्यात्मिक रंग के चश्मे आजकल बहुत सस्ते हो गए हैं, आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने कहा विद्यापति के मूल्यांकन के समय में। अगला प्रश्न यहाँ पर है जो कि कोटेशन पर ही आधारित है।
पूछा गया है कि इसके साथ ही मनुष्यत्व की सामान्य भावना को आगे करके निम्न श्रेणी के जनता में उन्होंने आत्मगौरव का भाग, भाव जगाया और भक्ति के ऊंचे से ऊंचे सोपान की ओर बढ़ने के लिए बढ़ावा दिया। उक्त कथन किस भक्त कवि के संदर्भ में कहा गया है? यहाँ पर आप देख रहे हैं कि न आलोचक का नाम क्लियर हो रहा है, न भक्तों कवि का नाम क्लियर हो रहा है, किसके बारे में बात की गई है। लेकिन एक ट्रिक है जिसको कि आप अपना सकते हैं। अक्सर एक आलोचक जिसके बारे में मैं चर्चा करता हूं कि वो किसी भी कवि या लेखक का नाम सीधे-सीधे नहीं लेते हैं, बल्कि सर्वनामों का प्रयोग वो करते हैं। अब आप कैच कर लिए होंगे कि ये जो कथन है वो आचार्य रामचंद्र शुक्ल का है। ये बात किसके संदर्भ में कही गई है? ऑप्शन दिया गया है तुलसीदास, कबीरदास, सूरदास या फिर जायसी। तो ये कोटेशन कहा गया है, कथन है कबीर के संदर्भ में आचार्य रामचंद्र शुक्ल का कि मनुष्यत्व की सामान्य भावना को आगे करके निम्न श्रेणी की जनता, यहां पर ध्यान में रखिए, निम्न श्रेणी की जनता में उन्होंने आत्मगौरव का भाव जगाया और भक्ति के ऊंचे से ऊंचे सोपान की ओर बढ़ने के लिए बढ़ावा दिया। तो देखिए आचार्य रामचंद्र शुक्ल का यह कथन है कबीर के संदर्भ में। वैसे हम लोग अलग-अलग जगहों पे पढ़ते हैं कि आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने कबीर का ठीक से मूल्यांकन नहीं किया, उससे वो चिढ़ते थे, लेकिन देखेंगे आप कि जो भी उन्होंने लिखा है काफी ठोस लिखा है। आगे बात करते हैं, अगला जो प्रश्न है यहाँ पर पूछा गया कि निगम अगम साहब सुगम राम साचली चाह अम्बु असन अवलोकियत सुलभ सबही जग माँ, उक्त पंक्तियां किस कवि की हैं? यहाँ पर हमें बताना है कि किसकी पंक्तियां हैं। ऑप्शन दिया गया कबीर, तुलसीदास, नंददास, मीराबाई। तो निगम अगम साहब सुगम राम सांचली चाह, सही जवाब है ऑप्शन बी तुलसीदास की ये पंक्तियां हैं। अगला प्रश्न यहाँ पर पूछा गया कि भाषा भूषण निम्नलिखित में से किस कवि की रचना है? ऑप्शन दिया गया चिंतामणि त्रिपाठी, भूषण, महाराज जसवंत सिंह, मतीराम। तो भाषा भूषण आपके दिमाग में तुरंत आ गया होगा किसका ग्रंथ है। बिल्कुल सही आप लोग जा रहे हैं ऑप्शन सी महाराज जसवंत सिंह। लेकिन इस प्रैक्टिस सेट के माध्यम से आप एक चीज ध्यान रखिए कि भाषा भूषण किस तरीके का ग्रंथ है, भाषा से रिलेटेड नहीं है, बल्कि इसमें अलंकारों की बात की गई है, एक अलंकार ग्रंथ है। आगे हो सकता है एग्जाम में आपको इस तरीके का भी प्रश्न दिखाई पड़े। अगला प्रश्न यहाँ पर कोटे कथन के तौर पर है, पंक्तियां हैं। भूलोक का गौरव प्रकृति का पुण्य लीला स्थल कहाँ, फैला मनोहर गिरि हिमालय और गंगा जल जहां, संपूर्ण देशों से अधिक किस देश का उत्कर्ष है, उसका की जो ऋषि भूमि है वह कौन, भारतवर्ष। उक्त पंक्तियों के रचनाकार कौन है? ऑप्शन दिया गया है हरिऔध, मैथिली शरणगुप्त, महावीर प्रसाद द्विवेदी, नाथूराम शर्मा शंकर। तो यहाँ पर देखिए भारतवर्ष के बारे में ये पंक्तियां लिखी गई हैं और देखने से लग रहा है कि हिमालय के आसपास का वर्णन इसमें किया गया है। तो इसका सही जवाब यहाँ पर क्या है, ऑप्शन बी है, मैथिली शरण गुप्त द्वारा लिखी गई है पंक्तियां। ठीक है, आगे बात करते हैं, अगला जो प्रश्न है कि मारे सिमोही कुठाव निबंध के लेखक हैं। चंद्रधर शर्मा गुलेरी, जगन्नाथ प्रसाद चतुर्वेदी, आचार्य रामचंद्र शुक्ल, बाल मुकुंद गुप्त। तो मारे सी मोही कुठाव निबंध के लेखक कौन है? सही जवाब है ऑप्शन ए, चंद्रधर शर्मा गुलेरी द्वारा लिखा गया निबंध। वैसे हम लोगों ने पढ़ा है कि गुलेरी जी ने तीन कहानियां लिखकर हिंदी कहानी जगत में अपना नाम स्थापित कर लिया, लेकिन कहानियों के अतिरिक्त इनके कई निबंध भी अच्छे हैं। जैसे मारे सिमोही कुठाव तो है ही, एक निबंध इनका बहुत फेमस है कछुआ धर्म। जैसे मैं अपनी कलम चला रहा था आप लोगों के दिमाग में आ गया होगा। बीए के पाठ्यक्रम में मुझे बीएचयू में इसको पढ़ने का मौका मिला था, अब पता नहीं सिलेबस में है कि नहीं, जो नए बच्चे जुड़े होंगे शायद वो कमेंट करके बता सकते हैं। अगला जो प्रश्न यहाँ पर पूछा जा रहा है कि यह सच है, बार बार हार हार मैं गया, खोजा जो हार छार में नया, उड़ी धूल तन सारा भर गया, नहीं फूल जीवन अविकच है, यह सच है। उक्त काव्य पंक्तियों के रचनाकार कौन है? ऑप्शन दिया गया मुक्तिबोध, अज्ञेय, माधवी वर्मा, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला। तो यह सच है, बार बार हार हार मैं गया। इस चीज को आपको ध्यान में रखना है। ये पंक्तियां हो सकता है कि आप सभी के जीवन से भी जुड़ी हों या फिर जो भी लोग संघर्ष कर रहे हैं उनके लिए प्रेरणा स्रोत के तौर पर हो सकती हैं। इसका जो यहाँ पर सही जवाब है ऑप्शन डी है, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला की ये काव्य पंक्तियां हैं कि यह सच है, बार बार हार हार मैं गया, खोजा जो हार छार में नया, उड़ी धूल तन सारा भर गया, नहीं फूल जीवन अविकच है, यह सच है। अगला प्रश्न यहाँ पर हम देखते हैं। उम्मीद है कि सभी प्रश्न आपको अच्छे लग रहे होंगे। आप सभी के कमेंट्स का मुझे इंतजार रहेगा बेसब्री से। अगला प्रश्न है कि सिंदूर की होली नाटक किसकी रचना है? बहुत ही सामान्य तरीके का प्रश्न। ऑप्शन दिया गया हरिकृष्ण प्रेमी, लक्ष्मी नारायण मिश्र, जयशंकर प्रसाद, द्विजेंद्र लाल राय। तो इसमें बहुत ज्यादा वक्त लेना ही नहीं है। सही जवाब है ऑप्शन बी, लक्ष्मी नारायण मिश्र द्वारा लिखा गया सिंदूर की होली नाटक आपके सिलेबस में भी लगा हुआ है। इसके बहाने आपके दिमाग में पात्र, अंक योजना, संवाद योजना कुछ कुछ आगे होगी। आगे बात करते हैं अगला जो प्रश्न है उससे भी आसान, गैंग्रीन कहानी के लेखक है विष्णु प्रभाकर, अज्ञेय, भैरव प्रसाद गुप्त, अमृत राय। हमें विकल्प पढ़ना ही नहीं चाहिए था, फिर भी नए बच्चों के लिए हमने पढ़ दिया। सही जवाब है ऑप्शन बी, अज्ञेय की ये कहानी है। इसका जो एक और नाम है वो है रोज। आगे बात करते हैं अगला जो प्रश्न है कथन के तौर पर है कि मैं उन व्यक्तियों में से हूं और ऐसे व्यक्तियों की संख्या शायद दिन प्रतिदिन घटती जा रही है जो भाषा का सम्मान करते हैं और अच्छी भाषा को अपने आप में एक सिद्धि मानते हैं।
उक्त पंक्तियों के लेखक कौन है? बड़ी ही इंपॉर्टेंट बात यहाँ पर प्रश्न के बहाने ही कही गई है कि मैं उन व्यक्तियों में से हूँ और ऐसे व्यक्तियों में से हूँ जिनकी संख्या शायद दिन प्रतिदिन घटती जा रही, जो भाषा का सम्मान करते हैं। ऑप्शन दिया गया जयशंकर प्रसाद, अज्ञेय, मुक्तिबोध, शमशेर। इसमें से हमें बताना कि आखिरकार ये कथन किसका है। सही जवाब है ऑप्शन बी अज्ञेय, सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय। अज्ञेय जैसा कि आप जानते हैं कि कवि और आलोचक के तौर पर जाने जाते हैं, साथ में संपादन भी इन्होंने खूब किया। आ, इनका जोर भाषा पर बहुत था, खासतौर से शब्द प्रयोग पर काफी इनका जोर था। कविताओं में भी आपने देखा और आलोचना में भी आप देख रहे हैं। अगला प्रश्न यहाँ पर पूछा गया कि हेमचंद द्वारा दिया गया काव्य लक्षण है। स्पेशली काव्य लक्षण पूछा जा रहा है एक खास आचार्य का नाम देकर कि हेमचंद्र का क्या है। ऑप्शन दिया गया है अदोषौ सगुणौ सालंकारौ च शब्दार्थौ काव्यम, शब्दार्थौ निर्दोषौ सगुणौ प्राय सालंकारौ काव्य, काव्यम स्फुर्दलंकारम गुणवदोषम वर्जितम रमणीयार्थ प्रतिपादक शब्द काव्यम। तो आप देख रहे हैं कि इसमें अलग अलग आचार्यों का काव्य लक्षण दिया गया है। हमें बताना है कि आखिरकार हेमचंद्र द्वारा क्या है। बिल्कुल सही जवाब तक आप लोग पहुंच रहे हैं। ऑप्शन ए इसका सही जवाब है, अदोषौ सगुणौ सालंकारौ च शब्दार्थौ काव्यम। और इसमें आप देख रहे हैं कि जगन्नाथ का भी काव्य लक्षण दिया गया है। अगला प्रश्न यहाँ पर कि काव्य को आत्मा की संकल्पात्मक अनुभूति किसने कहा है? ऑप्शन दिया गया नगेंद्र, प्रेमचंद, जयशंकर प्रसाद, सूर्यकांत त्रिपाठी, निराला। तो काव्य को आत्मा की संकल्पात्मक अनुभूति किसने कहा है? ये कई बार प्रश्न रिपीटेड है। ये प्रश्न भी मेरे प्रोजेक्ट 500 महत्वपूर्ण प्रश्नों में से एक है। ये भी कई बार रिवाइज किया गया है। सही जवाब है ऑप्शन सी, जयशंकर प्रसाद का ये कथन है। आगे बात करते हैं, अगला जो प्रश्न है पूछा गया कि परा प्रतिभा के नाम से चिन्मयी शक्ति का विचार विवेचन किस विद्वान द्वारा किया गया है? ऑप्शन दिया गया है आचार्य अभिनवगुप्त, आचार्य मम्मट, वाग्भट, राजशेखर। तो हमें बताना कि इसका सही जवाब क्या हो सकता है। परा प्रतिभा के नाम से चिन्मयी शक्ति का विचार विवेचन किसने किया है? सही जवाब है ऑप्शन ए आचार्य अभिनवगुप्त। ये अभिनवगुप्त वही हैं जिन्होंने कि भरत मुनि के रस सूत्र का की व्याख्या की हुई है और उन चार आचार्यों में से इनका नाम प्रमुख रूप से लिया जाता है। आगे बात करते हैं, अगला जो प्रश्न है पूछा गया कि भामह ने काव्य अलंकार में कितने अलंकारों का विवेचन किया है। ये सभी प्रश्न देखने में छोटे हैं, अगर इनके उत्तर आपको आते हैं तो आप शत प्रतिशत इसका सही जवाब दे पाएंगे, नहीं आते हैं तो यही प्रश्न आपको मजबूर कर देंगे कि काश मैं थोड़ा सा वन लाइनर और पढ़ लिया होता। काव्य अलंकार में कितने अलंकारों की बात की है भामह ने? ऑप्शन दिया गया सत्तर, पैंसठ, अड़तीस, अड़तालीस। तो इसका जो यहाँ पर सही जवाब है कि अड़तीस अलंकारों की बात भामह ने अपने ग्रंथ काव्य अलंकार में की हुई है।
अगला प्रश्न है कि विभत्स रस के देवता माने जाते हैं। विभत्स रस के देवता कौन है? ऑप्शन दिया गया है विष्णु, महाकाल, इंद्र, कालदेव। तो जब आप रस सिद्धांत पढ़ेंगे तो वहां पर कुछ रसों को देवताओं से भी जोड़ा गया है। इसका सही जवाब यहाँ पर है ऑप्शन बी, महाकाल से जोड़ा गया है विभत्स रस के देवता के रूप में। अगला प्रश्न यहाँ पर है कि यूरोप में व्यवस्थित काव्य चिंतन का आरंभ किससे माना जाता है? हम भारतीय काव्यशास्त्र की बात करें तो भरत मुनि का नाम आता है, लेकिन अगर यूरोप की बात करें तो वहां पर सबसे पहले काव्य चिंतन का आरंभ किसने किया? ऑप्शन दिया गया होमर, प्लेटो, अरस्तु, लोंजाइनस। तो इसका सही जवाब क्या है? बिल्कुल आप लोग सही तक गए, ऑप्शन बी प्लेटो से माना जाता है कि यूरोप में काव्य चिंतन का आरंभ हुआ। और प्लेटो का संबंध किस देश से था या जगह से? यूनानी ग्रंथकार हैं। आप तीनों को नाम देखिए नीचे, तीनों क्या है? यूनान से जुड़े हुए हैं। और हमने एक सूत्र भी बताया था, पाल, पी ए एल, यूनान से जुड़े हुए हैं। बाकी आप चाहें बहुत अच्छे से पाश्चात्य काव्य शास्त्र पढ़ने के लिए तो हमने एक वीडियो बनाया हुआ था जिसको कि एक लाख से ऊपर लोगों ने देख लिया है, और उसमें हमने बताया कि अब आपको घबराने की जरूरत नहीं है, आसानी से पाश्चात्य काव्य शास्त्र को समझ सकते हैं। उस वीडियो को जरूर देखिए, मैं चाहूंगा तो लिंक भी नीचे डाल दूंगा। अगला प्रश्न है, पूछा गया कि काव्य प्रकृति की अनुकृति है पर एकदम नकल न होकर उसका पुनः प्रस्तुतिकरण, यह कथन किसका है? ऑप्शन दिया गया अरस्तु, प्लेटो, अर्नाल्ड, लोंजाइनस। तो ये भी प्रश्न बहुत इजी ही था, कठिन में इसको नहीं माना जा सकता है, फिर भी आप अपना दिमाग दौड़ाना शुरू कर दिए होंगे कि इसका सही जवाब क्या हो सकता है। ऑप्शन ए इसका सही जवाब है अरस्तु। अनुकरण का सिद्धांत प्लेटो का भी है और अनुकरण का सिद्धांत अरस्तु का भी है, लेकिन अरस्तु ने अनुकरण को सिर्फ अनुकरण या नकल नहीं माना है, बल्कि उसको पुनर्सर्जन माना है, पुनः प्रस्तुतिकरण माना है। सही जवाब हो गया ऑप्शन ए। तो प्रिय विद्यार्थियों, आज के वीडियो लेक्चर में हमने चुनिंदा कुछ प्रश्नों पर चर्चा की। री एग्जाम के दृष्टिकोण से आपके दिमाग को झकझोरने का प्रयास हमने किया कि आप जो बीच में थोड़ा सा मंद गति से चल रहे थे तो कैसे आपको, आपको लाया जाए रास्ते पर या फिर ट्रैक पर लाया जाए, आप आना शुरू कर दिए होंगे और जैसे जैसे आप ट्रैक पर सीधे चलना शुरू होंगे हमारी भी रफ्तार तेजी से आगे बढ़ेगी। तो आज के सभी प्रश्न आप सभी को कैसे लगे, कितने प्रश्न आपके लिए नए थे, पुराने प्रश्नों की तो मैं बात नहीं करूंगा, नए प्रश्नों की जिज्ञासा मुझे जरूर रहेगी। आप सभी के कमेंट्स का इंतजार रहेगा, जो भी मैंने होमवर्क दिया है उनको जरूर आप कमेंट्स करेंगे। तो मिलते हैं एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।